Hi, welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे question number nine. Observe the following pattern. यहाँ पर एक पैटर्न दिया हुआ है, इसको ऑब्जर्व करिए and find the values of each of the following. और जो नीचे जो यहाँ पे क्वेश्चन पूछा है उसका वैल्यू बताइए। तो ध्यान दीजिएगा यहाँ पर पैटर्न क्या है समझते हैं। यहाँ पर वन है, वन जो है इक्वल है वन अपॉन टू और ब्रैकेट के अंदर लिखा है one multiplied by one plus one, मतलब यहाँ पे वन है तो यहाँ पे हर जगह वन लिखा है ब्रैकेट के अंदर, ठीक है। दो ब्रैकेट्स हैं यहाँ पर, मतलब कि एक बाहर से ब्रैकेट लगा हुआ है और एक अंदर है ये वाला। तो यहाँ पर देखिए अंदर ब्रैकेट के अंदर क्या किया है, वन प्लस वन किया है और ये बाहर क्या है, वन है। ओके ठीक है। अब बाहर जो है वन अपॉन टू है। अब यहाँ देखते हैं ध्यान से, one plus two, one plus two है और यहाँ पर देखिए वन बाई टू ही है, मतलब बाहर जो नंबर है यहाँ पे one by two, one by two, ये सब सेम है हर जगह, ठीक है। तो यहाँ पे एक पैटर्न दिख रहा है बिल्कुल one by two, one by two सब जगह है। अब यहाँ पे देखिए ऑब्जर्व करिए, ध्यान से समझिए, यहाँ टू है ना, वन प्लस टू किया गया है, तो यहाँ पर क्या किया गया है, अंदर वन था पहले तो ये वन था, अब यहाँ टू हो गया। इसका मतलब कि ये ये वाला जो वन है वो इस पे डिपेंड कर रहा है, मतलब कि लास्ट वाला नंबर यहाँ पे टू है तो देखिए टू है, यहाँ थ्री है तो यहाँ पे क्या है थ्री है, यहाँ फोर है तो यहाँ पे क्या है फोर है, राइट। और इसके ब्रैकेट के अंदर देखिए यहाँ पर वन है तो यहाँ पे वन प्लस वन किया गया है, टू है तो टू प्लस वन किया गया है, मतलब जो भी यहाँ पर है उससे एक बढ़ा करके यहाँ पर लिखा गया है, ठीक है। यहाँ देखिए थ्री है तो यहाँ पे क्या गया थ्री प्लस वन किया गया है, यहाँ फोर है तो फोर प्लस वन किया गया है। इसका मतलब कि हम ऐसे करेंगे, पैटर्न इसका ये है कि यदि टू रहेगा तो two into two plus one, मतलब एक बढ़ा कर करेंगे, थ्री रहेगा तो three into three plus one bracket के अंदर, ठीक है। फोर रहेगा तो four into four plus one, यदि फाइव तक ऐड करते, मतलब यहाँ पर किए क्या है एक्चुअली, एक्चुअली क्या कर रहे हैं, सम ऑफ एन टर्म्स तक जोड़ रहे हैं हम। देखिए यहाँ पर, यहाँ पर है आपका एन टर्म्स को हम ऐड ही कर रहे हैं यहाँ पर। देखिए वन प्लस टू, ये sum of two terms, sum of three terms, मतलब three natural numbers, sum of four natural numbers. जब sum of n natural numbers करते हैं तो यहाँ पर फॉर्मूला ऐसे बन जाता है, वन बाई टू बाहर लिख देते हैं और बाहर जितने नंबर्स को ऐड करेंगे जो लास्ट में रहेगा बस उसी को मल्टीप्लाई करेंगे, उसमें एक इंक्रीज करके यहाँ पर four into four plus one, right. यहाँ देखिए यहाँ थ्री है, यहाँ जब थ्री है तो यहाँ पर क्या किया गया है three into three plus one किया गया है, यहाँ टू है तो two into two plus one किया गया है। तो हम यहाँ पर भी वही काम करेंगे। चलिए सॉल्व करते हैं। फर्स्ट यहाँ पर देखिए sum of fifty natural numbers दिया हुआ है, ठीक है, one plus two plus three plus five. हमें बस ध्यान कहाँ रखना है, यहाँ पर लास्ट वाला नंबर पर फिफ्टी पर, ठीक है। तो इसका हो जाएगा कि according to the given pattern, according to the given pattern हमें क्या मिलेगा, one plus two plus three plus four plus five plus dot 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 plus fifty is equal to one by two तो लिखेंगे ही, सब में वन बाई टू है। अब जो है इस ब्रैकेट के अंदर क्या करेंगे, ये जो लास्ट में जो नंबर दिया है फिफ्टी, ये जो फिफ्टी है इसी को हम यहाँ लिखेंगे फिफ्टी मल्टीप्लाइड बाई और छोटे ब्रैकेट में लिखेंगे फिफ्टी प्लस वन, क्योंकि देखिए हर जगह वही किया गया है four into four plus one, तो यहाँ फिफ्टी रहेगा तो फिफ्टी फिफ्टी प्लस वन। अब यहाँ सॉल्व कर लेंगे, जो वैल्यू आएगी वही आंसर होगा, means one by two multiplied by, यहाँ पे सॉल्व कर लेते हैं तो ये मिलेगा आपको, ये तो फिफ्टी ही है इंटू ये fifty one, fifty plus one कितना हो जाएगा फिफ्टी वन। अब यहाँ टू या टू और ये कटा लेंगे इसको तो टू ट्वेंटी फाइव जा होता है, ट्वेंटी फाइव से मल्टीप्लाई कर लीजिए फिफ्टी वन में कितना आएगा, तो ट्वेंटी फाइव वन या ट्वेंटी फाइव का five, two carry over and twenty five five जा वन हंड्रेड ट्वेंटी फाइव और one hundred twenty five and two one hundred twenty seven, one hundred twenty seven means one thousand two hundred seventy five ये आपका आंसर होगा। Means sum of fifty natural numbers आएगा आपका one thousand two hundred seventy five. Okay, अब करते हैं यहाँ सेकेंड वन। तो यहाँ पर thirty one plus thirty two plus up to fifty तक यहाँ पर ऐड करने को बोला है, तो इसको हम थोड़ा सा ऊपर खींच लेते हैं, सॉरी यहाँ पे हो जाएगा, सॉरी यहाँ पे, ओहो ओके यहाँ पर करना है, ओके जस्ट राइट हियर। अब करते हैं सेकेंड, यहाँ पर हो जाएगा सेकेंड का। तो पहले पहले दिया thirty one plus thirty two plus fifty. अब कैसे करेंगे, यहाँ पर तो वन से स्टार्ट किया नहीं है और ऊपर जो पैटर्न दिया था उसमें वन से स्टार्ट किया था, है कि नहीं। इसे मैं आपको दिखा दूं यहाँ पर, देखिए यहाँ पैटर्न क्या दिया है, one plus two plus three plus four plus up to ऐसे करके बनाया है, मतलब कि वन से स्टार्ट किया है हमेशा, यहाँ भी वन से स्टार्ट किया है, लेकिन यहाँ पर जो क्वेश्चन दे दिया वो दे दिया थर्टी वन से स्टार्ट किया है और फिफ्टी तक ले गया है। तो हमको थोड़ा सा इसमें अलग तरीके से सॉल्व करना होगा। चलिए दिखाते हैं आपको कैसे करेंगे। पहले जो लिखा हुआ है thirty one plus thirty two plus dot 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 plus हो गया ये फिफ्टी, इसको हम लिख सकते हैं इस तरीके से। हम यदि क्या करें कि इसके पहले थर्टी वन के पहले जो नंबर्स हैं, थर्टी वन के पहले वन से स्टार्ट करके कितने नंबर्स होंगे, थर्टी नंबर्स होंगे, one plus two plus three plus four plus up to कहाँ तक, थर्टी तक। तो उनको हम ऐड कर लेते हैं, one plus two plus three plus dot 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 plus कहाँ तक ऐड करेंगे, फिफ्टी तक, सॉरी थर्टी तक ऐड कर लेते हैं, जहाँ तक नहीं दिया है थर्टी तक ऐड कर लेते हैं। यदि थर्टी तक ऐड करेंगे तो हमें इसको माइनस भी करना पड़ेगा, तो प्लस यहाँ पर जो ये ये जो लिखा हुआ है ना उसको पहले लिख लेते हैं, thirty one plus thirty two plus dot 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 plus fifty. तो हमने यहाँ पर क्या कर लिया था, ऐड कर लिया है शुरू में इतना, तो हमें माइनस भी करना पड़ेगा लास्ट में, माइनस कर देते हैं इसी नंबर को, means one plus two plus three plus four plus dot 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 plus fifty तक। बात समझ में आ रही है? मतलब हमने क्या किया है कि पहले यहाँ पर ऐड कर लिया थर्टी तक, ताकि ये एक बन जाए सीक्वेंस वन से लेकर के फिफ्टी तक। अब इसको हम सॉल्व करना जानते हैं ऊपर वाले पैटर्न के अनुसार। क्या करेंगे, वन अपान टू करेंगे और ब्रैकेट के अंदर लिखेंगे ये जो लास्ट वाला नंबर है उसी को मल्टीप्लाई कर देंगे उसमें एक ऐड करके, मीन्स फिफ्टी प्लस वन हो गया। तो ये हमने सॉल्व किया पहले वाले यहाँ यहाँ से लेकर के वन से लेकर के फिफ्टी तक, माइनस, अभी माइनस है यहाँ पर, माइनस है वन से लेकर के फिफ्टी तक, फिर से ये भी सॉरी वन से लेकर थर्टी तक होगा, यहाँ से सॉरी ये जो हो गया ये फिफ्टी तक कैसे हो गया, वन से लेकर थर्टी तक माइनस करेंगे ना, ओके, वन से लेकर के, और यहाँ देखिए ऐड किए थे कहाँ तक, थर्टी तक ऐड किए थे, यहाँ पे माइनस भी करना पड़ेगा वन से लेकर थर्टी तक, तो प्लस, तो वन से लेकर थर्टी तक जो नंबर्स हैं उसका क्या हो जाएगा सम, उसका सम हो जाएगा वन अपन टू और ब्रैकेट में हो जाएगा ये थर्टी में एक इंक्रीज करके मल्टीप्लाई कर देंगे, thirty into thirty plus one, ठीक है। अब ये सॉल्व करेंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा, तो वन बाई टू इंटू ये फिफ्टी होगा इंटू ये फिफ्टी वन हो जाएगा, माइनस ये हो जाएगा वन बाई टू इंटू ये थर्टी, और थर्टी में ऐड करेंगे वन तो मिलेगा थर्टी वन। अब मल्टीप्लाई करते हैं यहाँ पर, देखिए टू वन टू और ये टू ट्वेंटी फाइव जो हो जाएगा, ट्वेंटी फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे वन में तो ट्वेंटी फाइव वन जा ट्वेंटी फाइव और ट्वेंटी फाइव फाइव जा one hundred twenty five one hundred twenty seven हो जाएगा, माइनस यहाँ पे करते हैं टू वन जा टू और ये टू फाइव जा सॉरी टू फिफ्टीन जा थर्टी हो जाएगा, फिफ्टीन थर्टी वन जा कितना होता है थर्टी, फिफ्टीन वन जा फिफ्टीन का five one carry over, fifteen three जा forty five, forty five and one forty six. अब यहाँ माइनस कर लेते हैं, देखिए फाइव फाइव में से माइनस करेंगे जीरो आएगा, सेवन में से सिक्स माइनस करेंगे वन आएगा, और यहाँ पे टू बचा है और फोर में से माइनस करना है तो एट बचेगा, ट्वेल्व में से माइनस करेंगे फोर तो एट बचेगा, एट हंड्रेड टेन। तो ये आ जाएगा सेकेंड का आंसर एट हंड्रेड टेन। ओके, तो मतलब कि आपको बस ये पता चल गया है कि sum of first n natural numbers is equal to one by two n n plus one. मतलब इससे हम ये भी फॉर्मूला बना सकते हैं कि sum of n natural numbers is one by two in bracket n into n plus one. मतलब कि शुरू से लेकर के एन नंबर्स तो यदि ऐड करना हो तो फॉर्मूला यह लगाते हैं one by two into n n plus one. Okay, तो ये होप की समझ में आ गया होगा, और यदि आपको आ गया तो लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों को शेयर करिएगा, और कोई भी डाउट होता है तो कमेंट बॉक्स आपके लिए है। Thank you so much. यदि डाउट नहीं भी है तब भी कमेंट में कुछ लिखेंगे। थैंक यू, मुझे अच्छा लगेगा। <laughs> बाय।